देखो दोस्तों, एच आई वी पेशेंट्स होते हैं जो, उनको कुछ रेगुलर जांच करानी चाहिए जिससे उनके शरीर के बारे में उनको पता चलता रहे कि हमारे शरीर में ऐसे ऐसे बदलाव आ रहे हैं। क्योंकि एच आई वी पेशेंट्स के शरीर में वायरस तेज़ी से धीरे धीरे कभी भी फैल सकता है, तो उनको कुछ जांचों की ज़रूरत होती है जो तीन चार महीने से तीन चार महीने से कराते रहने चाहिए। अगर वो कोई ट्रीटमेंट ले रहे हों या नहीं ले रहे हों, अगर ले रहे हो तो बहुत ज़रूरी है कि अगर आप कोई भी आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट ले रहे हो, जैसे कि ये मैं जो बताता हूँ ये ट्रीटमेंट लेते हो आप इस नंबर पे कॉल करके, तो उसमें भी आपको ज़रूरत है वो जांचें कराने की जो मैं आपको बताऊंगा। क्यों? उससे आपको पता चलेगा कि प्रोग्रेस कितनी है और कमजोरी कितनी है अंदर। जैसे सी डी फोर हो गया, वायरल लोड, ये दो चीज़ तो बहुत ज़रूरी होती है। सी डी फोर बढ़ना अच्छा है, वायरल लोड घटना बहुत अच्छा है। तो इन दो चीज़ों का पता आपको चलता रहना ज़रूरी है। बाकी चाहिए नेगेटिव पॉजिटिव का आप कुछ साल भर से भी, डेढ़ साल से भी, दो साल से भी करा सकते हैं, इसका कोई बड़ा इशू नहीं होता जितना सी डी फोर और अपने वायरल लोड का होता है। बाकी नॉर्मल टेस्ट ज़रूरी होते हैं, जैसे कि आर के आर बी सी वगैरह, ब्लड काउंट वगैरह, ये इन चीज़ों का भी आपको नॉर्मली ध्यान रखना चाहिए कि हाँ हमारे शरीर में क्या चल रहा है, शुगर लेवल वगैरह। ये स्पेशल एच आई वी पेशेंट्स के लिए है, ना कि हर पेशेंट के लिए। कि एच आई वी पेशेंट्स को नॉर्मली अपने सी डी फोर और वायरल लोड का ध्यान रखना ज़रूरी है, क्योंकि आपकी ज़िंदगी उसी पे ही चलती है। ऐसा नहीं कह रहा हूँ, लेकिन ज़रूरी है। समझ रहे हो आप मैं क्या कहना चाहता हूँ? आपको पता रहेगा कि आपका शरीर कितना सुरक्षित है एच I we से और कितना और मुसीबत की ओर जा रहा है, क्योंकि वायरस जितना बढ़ेगा आपके शरीर में उतना ही आपको नुकसान होगा, उतनी ही नई नई बीमारियां आपके शरीर में आएंगी। बहुत सारे एच I V patient को टीबी, फीवर, बहुत ज़्यादा बीमारियां होती हैं। कईयों के तो लीवर फंक्शन हो गया, किडनी हो गया, ये भी कई बहुत सारे पेशेंट के वीक होने लग जाते हैं। तो इसलिए आपको अपने नियमित तीन चार महीने से जांचें करवाना चाहिए, जिससे आप अपने शरीर के बारे में पता रख सकें और अपने शरीर में कोई प्रॉब्लम आए तो उसको सही करवा सकें। ये वीडियो बहुत ज़रूरी है, हर एच I V patient को पता होना ये बात, तो इसलिए ज़रूर शेयर कीजिएगा हर एच I V patient को ये वीडियो। मिलते हैं एक और एच I V की न्यूज़ के साथ। नमस्कार।